झारखंड में एक पिता ने ससुराल में प्रताड़ित बेटी को वापस घर लाने के दौरान जो कुछ किया उसकी चर्चा सभी तरफ है और एक स्टेटमेंट उन्होंने दिया है सोसाइटी को कि जब बेटी को ससुराल में प्रताड़ित किया जाता है या बेटी के ससुराल वाले और उसका पति खराब निकल जाए, तब उसके लिए बेटी को ज़रा भी शर्मिंदगी महसूस नहीं करवाएं। आमतौर पर इंडियन सोसाइटी में देखा जाता है कि जब भी कोई लड़की ससुराल में प्रताड़ित होती है तो घर वाले उसे घर ले आते हैं चुपचाप तरीके से, और जो लड़की शादी के बाद घर आकर बैठती है वो लड़की ज़्यादा सोशल इवेंट्स में भी नहीं जाती है। घर परिवार वाले सवाल पूछ पूछ कर लड़की की मानसिक स्थिति को और ख़राब करते हैं। लड़की कहीं ना कहीं सोसाइटी में अपना नाम, अपनी पहचान सब कुछ खो जाती है। उसे वापस खड़े होने के लिए बहुत हिम्मत की ज़रूरत होती है। लेकिन झारखंड में रहने वाले पिता ने अपनी बेटी के लिए जो किया है वो बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। ये पिता है रांची के रहने वाले प्रेम गुप्ता, जिन्होंने अपनी बेटी की शादी पिछले साल 28 अप्रैल को सचिन कुमार, जो बिजली विभाग में सहायक अभियंता है, उनके साथ की। शादी के कुछ महीनों बाद ही बेटी को ससुराल द्वारा प्रताड़ित किया जाना शुरू हो गया। पति, ससुराल वाले तरह तरह के ताने बेटी को देते। जैसे तैसे बेटी ने उस ससुराल के माहौल में रहने की कोशिश की, लेकिन कई बार उसे ससुराल वाले घर छोड़ने पर मजबूर कर देते। हद तो तब हो गई जब प्रेम कुमार की बेटी को पता चला कि उसके पति की पहले ही दो शादियां हो रखी है और इन शादियों के बारे में प्रेम गुप्ता को या उनकी बेटी को पहले बताया ही नहीं गया, ये छुपा कर रखा गया था। ये वो दिन था जब प्रेम कुमार गुप्ता ने डिसाइड किया कि वो अपनी बेटी को इस दर्द से बाहर लेकर आएंगे और ससुराल वालों के कारण उसकी जिंदगी जो नर्क बन रही है उस नर्क से उसे निकालेंगे, उसे एक नई जिंदगी देंगे। प्रेम कुमार अपनी बेटी साक्षी को लेने के लिए उसके ससुराल पहुंचे। ससुराल के बाहर बैंड बाजा लेकर गए, आतिशबाजी की और पूरी बारात निकालते हुए वो अपनी बेटी साक्षी को फिर से अपने घर लेकर आए। प्रेम कुमार का कहना है कि उन्होंने अपनी बेटी को शोषण से मुक्त करवाया है और इसी बात का ये जश्न है। गलत मेरी बेटी नहीं थी, वो ससुराल वाले थे, इसीलिए मेरी बेटी को जीने का हक है, इज्जत का हक है और इसीलिए मैंने जश्न मनाया है क्योंकि वो एक कैद से आज़ाद हुई। प्रेम कुमार ने जिस तरह से अपनी बेटी को ससुराल से छुटकारा दिलवाया है, जहां पर वो प्रताड़ित हो रही थी, ये देखकर कहीं ना कहीं सोसाइटी में एक स्टेटमेंट खड़ा हुआ है, क्योंकि अक्सर ससुराल से आई हुई लड़की को शक की नज़र से देखा जाता है कि कुछ तो गलती इसमें भी होगी, लेकिन जब परिवार वाले इस तरह से सपोर्ट कर ले तो लड़कियों को एक बार फिर से नया जीवन मिल जाता है।